हलो एवरीवन, वेलकम तू लर्नर भी एक्स्ट्रा, आइम शिवानी चाहान, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास सिक्स माथ्स की बुक का चाप्टर 3, एक्सराइस 3.1 के क्वेशिन 1 हम लोग देख चुके हैं पहले ही और अब इसमें हम Q2 और Q3 पूरा का पुदा देखेंगे तो देखेंगे हमें Q2 में बताने हैं Multiples, तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था कि Factors क्या होते हैं अब इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Multiples जो हैं वो क्या होते हैं तो देखे मल्टिपल्स का मतलब आपको simple आप से कहाँ चाहे ना कि 5 का multiple लिखो तो आपको क्या करना है आपको 5 की table लिख देनी है simply 5, 10, 15, 20, 25 आपको कुछ नहीं गरना आपको 5 की table लिख देनी है पूरे की पूरी तो multiples का मतलब होता है 5 की क्या multiple होंगे 5 की table में जो भी number आ रहा है 5 की table में जो भी number आ रहा है वो 5 का multiple होगा इसी तरीके से 6 के क्या multiple होंगे 6 की table में जो भी number आ रहे है वो 6 के multiple होंगे 7 के क्या multiple होंगे 7 की table में जो number आ रहे है इसी तरीके से 1000 के क्या multiple होंगे जो 1000 की table में number आ रहे है तो multiple तो बहुत असान है, आपको पूछा जाए कि multiple बताने हैं, तो आपको simply टेबल लिख देनी है, तो आपको सब के 5 multiple बताने हैं, तो 5 के 5 multiples क्या-क्या होंगे, 5 वंजा 5, 5 तुजा 10, 5 तुजा 15, 5 4 20, 5 5 25, तो 5 multiples of 5 are 5 10, 15 20 and 25, अब 8 के सारे multiples आपको बताने हैं, तो 5 multiples बताने हैं, 8 के तो 8 वंजा 8, 8 तुजा 16, 8 तुजा 24, 8 फॉर्जा 32, 8 फाइवजा 40, तो 8 के 5 multiples क्या हो गए, आपको पूरी 5 तक टेबल लिख देनी है, 8 वंजा 8, 8 तुजा 16, 8 तुजा 24, 8 फॉर्जा 32, और 8 फाइवजा 40, ये सारे के सारे multiples आपको 8 के लिख देने हैं, 5 multiples, 9 के multiples लिखने है, 9 1s 9, 9 2 तुजा 18, 9 3 4, 27, 9 4, 36, 9 5, 45, तो 9 के सारे के सारे multiples आप लिख देने, 9 9, 9 2 तुजा 18, 9 3 27, 9 4, 36, 9 5, 45, तो ये हमारे सारे के सारे questions हो गए, बतलब question 2 के सारे parts हो गए, आपको गया करना है, सिर्फर सिर्फ टेबल पूरा का पूरा लिख देना है, आइटम इन कॉलम 2, 35 क्या है, तो देखे, 35 जो है, वो हमारा मल्टीपल है, 7 का, क्योंकि 75 जा 35 होता है, 35 क्या हो गया, 7 का मल्टीपल हो गया, क्योंकि 75 जा 35 होता है, अब 15 क्या है, 15 जो है, फैक्टर है 30 का, फैक्टर का क्या मतलब होता है, फैक्टर का मतलब होता है, कि क्य 30 15 की टेबल में आता है तो हां 30 15 की टेबल में आता है 15 तूजा 30 यानि या फिर 30 जो है अगर 15 से डिवाइड हो जाए जो नंबर किसी दूसरे नंबर से डिवाइड हो जाता है तो जिस से डिवाइड होता है न वो इसका फैक्टर हो जाता है और 16 जो है, 16 का 3rd है, क्योंकि 16 is the multiple of 8, 16 8 का multiple है, क्यों, क्योंकि 8 की table में क्या आता है, 2 times 16, 8 to just 16, 16 8 का multiple है, 20 क्या है, 20 factor है 20 का, obviously, factor क्या होता है, 1 और it itself, मतलब खुद का खुद अपने आपका factor होता है, 20 खुद का factor हो गया, 25 क्या हो गया, इसमें 25 जो है, वो 50 का factor हो गया, क्य 25 की table में 50 आता है, ठीक है, है ना, और आप 50 को 25 से divide करेंगे, तो कट जाएगा, तो पुरा का पुरा कट क्या, तो factor हो गया, फिर नेक्स्ट क्वेस्टन है, question number 4, find the multiple of 9 up to 100, 9 के सारे के सारे multiple बताने है, 100 तक, तो मतलब 9 की आपको table तब तक लिखती जानी है, जब तक आपका 100 ना आ जाए, 9 की table आपको कब तक लिखनी है, जब तक 100 ना आ जाए, तब तक आपको 9 की table लिखते जानी है, तो 9 बन जा 9, 9 तो जा 18, 9 3 जा 27, 9 4 36, 9 5 जा 45, 9 6 जा 54, 9 7 63, 9 8 जा 72, 9 9 जा 81, 9 10 जा 90, और 9 11 जा 99 होता है, अब 99 से, आब 9 12 जा करोगे, करके देख लिए 9 जा 18, 9 जा 9, 10 108, बट हमें तो 9 के वो multiples बताने थे, जो 100 से छोटे थे, कम थे, तो 100 से छोटे 9 के जितने भी multiples हैं, तो सारे के सारे ये लिखे होगे हैं, तो हमारे exercise अप complete हो गई है, सारे के सारे questions 3.1 के complete हो गई है, कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएए, अच्छा लगा तो के साथ शेर तरिये, thank you.